Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। होंठ फड़कने का क्या मतलब होता है? दोस्तों, पिछली वीडियोस में मैंने आपको महिलाओं एवं पुरुषों की आंख फड़कने का मतलब बताया था। यदि वह वीडियोस आपको देखना है तो नीचे दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार मनुष्य का शरीर अत्यंत संवेदनशील माना जाता है। यह हमें भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराता है। यदि आप अपने मन को केंद्रित एवं संयमित रखें तो जीवन में घटने वाली प्रत्येक घटना का आभास आपके अंग आपको जरूर कराते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको होठों के फड़कने का मतलब बताऊंगी, तो आइए जानते हैं होंठ फड़कने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार होठों का फड़कना अत्यंत शुभ माना जाता है। यदि आपके होठ का ऊपरी हिस्सा फड़क रहा है तो खुश हो जाइए, क्योंकि निकट भविष्य में आपको शत्रुओं से छुटकारा प्राप्त हो सकता है या तो आपकी कोई पुरानी दुश्मनी समझौते में बदल सकती है। यदि होंठ के ऊपर वाला हिस्सा फड़कता है तो यह भी संकेत माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको स्वादिष्ट भोजन की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार होंठ के निचले हिस्से का फड़कना अत्यंत शुभ माना जाता है। यदि आपका निचला होंठ फड़क रहा है तो जल्द ही आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। यह यह भी संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपकी किसी प्रिय से मुलाकात हो सकती है। निचला होंठ फड़कना स्त्री सुख और पैसों की सुख की तरफ भी इशारा माना जा सकता है। यह यह भी संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपको सुख की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि होठों का दाहिना कोना फड़कता है तो आपको निकट भविष्य में अचानक धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है। यह धन लाभ आपको किसी व्यक्ति विशेष के माध्यम से अथवा मित्रों के माध्यम से हो सकता है। दोस्तों, यदि आपके होंठ का बायां कोना फड़क रहा है तो यह अच्छा नहीं माना जाता। यह यह संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपकी कोई प्रिय वस्तु खो सकती है। दोस्तों, आए जानते हैं कि यदि दोनों होंठ एक साथ फड़कते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार दोनों होंठों का एक साथ फड़कना अत्यंत शुभ संकेत माना जा सकता है। यदि आपके दोनों होंठ एक साथ फड़कते हैं तो निकट भविष्य में आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। यह धन आपको किसी अनजान व्यक्ति के माध्यम से प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, यदि आपके दोनों होंठ एक साथ फड़कते हैं तो निकट भविष्य में आपके मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि हो सकती है अथवा आपको किसी शुभ समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के होठों के फड़कने का क्या मतलब होता है।
दोस्तों, विज्ञान के अनुसार मनुष्य के होठों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया मानी जा सकती है। यदि आपके होंठ लगातार फड़क रहे हों तो आप किसी कुशल चिकित्सक से परामर्श अवश्य लें। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जा सकती हैं। विज्ञान की माने तो मनुष्य के होठों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है, परंतु यदि हम शास्त्रों की बात करें, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो व्यक्ति के होठों के फड़कने के पीछे कई गूढ़ रहस्य छिपे हुए हैं जो मनुष्य को समय-समय पर होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराते हैं। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।